नमस्ते दोस्तों, प्रस्तुत है Munshi Premchand की प्रसिद्ध उपन्यास गबन का चौथा भाग। संध्या समय जब Jalpa ने नई साड़ी और नए जूते पहने, घड़ी कलाई पर बांधी और आईने में अपनी सूरत देखी तो मारे गर्व और उल्लास के उसका मुख मंडल प्रज्वलित हो उठा। उसने उन चीज़ों के लौटाने के लिए सच्चे दिल से कहा हो, पर इस समय वह इतना त्याग करने को तैयार न थी। संध्या समय Jalpa और रमा छावनी की ओर चले। महिला ने केवल बंगले का नंबर बतला दिया था। बंगला आसानी से मिल गया। फाटक पर साइन बोर्ड था, इंद्रभूषण एडवोकेट हाई कोर्ट। अब रमा को मालूम हुआ कि वह महिला पंडित इंद्रभूषण की पत्नी थी। पंडित काशी के नामी वकील थे। रमा ने उन्हें कितनी ही बार देखा था, पर इतने बड़े आदमी से परिचय का सौभाग्य उसे कैसे होता? छह महीने पहले वह कल्पना भी न कर सकता था कि किसी दिन उसे उनके घर निमंत्रित होने का गौरव प्राप्त होगा। पर Jalpa की बदौलत आज वह अनहोनी बात हो गई। वह काशी के बड़े वकील का मेहमान था। रमा ने सोचा था कि बहुत से स्त्री पुरुष निमंत्रित होंगे, पर यहाँ वकील साहब और उनकी पत्नी रतन के सिवा और कोई न था। रतन उन दोनों को देखते ही बरामदे में निकल आई और उनसे हाथ मिलाकर अंदर ले गई और अपने पति से उनका परिचय कराया। पंडित जी ने आराम कुर्सी पर लेटे ही लेटे दोनों मेहमानों से हाथ मिलाया और मुस्कुराकर कहा, क्षमा कीजिएगा बाबू साहब, मेरा स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, आप यहाँ किसी ऑफिस में हैं? रमा ने झेपते हुए कहा, जी हाँ, म्यूनिसिपल ऑफिस में हूँ, अभी हाल ही में आया हूँ। कानून की तरफ जाने का इरादा था, पर नए वकीलों की यहाँ जो हालत हो रही है उसे देखकर हिम्मत न पड़ी। रमा ने अपना महत्व बढ़ाने के लिए जरा सा झूठ बोलना अनुचित न समझा। इसका असर बहुत अच्छा हुआ। अगर वह साफ कह देता मैं पच्चीस रुपए का क्लर्क हूँ, तो शायद वकील साहब उससे बातें करने में अपना अपमान समझते। बोले, आपने बहुत अच्छा किया जो इधर नहीं आए, वहाँ दो चार साल के बाद अच्छी जगह पर पहुँच जाएँगे। यहाँ संभव है दस साल तक आपको कोई मुकदमा ही ना मिलता। Jalpa को अभी तक संदेह हो रहा था कि रतन वकील साहब की बेटी है या पत्नी। वकील साहब की उम्र साठ से नीचे न थी। चिकनी चांद आसपास के सफ़ेद बालों के बीच से वार्निश की हुई लकड़ी की भांति चमक रही थी। मूछें साफ थी, पर माथे की शिकन और गालों की झुर्रियाँ बता रही थी कि यात्री संसार यात्रा से थक गया है।
आराम कुर्सी पर लेटे हुए वह ऐसे मालूम होते थे जैसे बरसों के मरीज़ हों। हाँ, रंग गोरा था, जो साठ साल की गर्मी सर्दी खाने पर भी उड़ न सका था। ऊँची नाक थी, ऊँचा माथा और बड़ी बड़ी आँखें, जिनमें अभिमान भरा हुआ था। उनके मुख से ऐसा भासित होता था कि उन्हें किसी से बोलना या किसी बात का जवाब देना भी अच्छा नहीं लगता। इसके प्रतिकूल रतन सांवली सुगठित युवती थी, बड़ी मिलनसार, जिसे गर्व ने छुआ तक न था। सौंदर्य का उसके रूप में कोई लक्षण न था। नाक चिपटी थी, मुख गोल, आँखें छोटी, फिर भी वह रानी सी लगती थी। Jalpa उसके सामने ऐसी लगती जैसे सूर्यमुखी के सामने जूही का फूल। चाय आई, मेवे, फल, मिठाई, बर्फ़ की कुल्ली सब मेज़ों पर सजा दिए गए। रतन और Jalpa एक मेज पर बैठी, दूसरी मेज रमा और वकील साहब की थी। रमा मेज के सामने जा बैठा, मगर वकील साहब अभी आराम कुर्सी पर लेटे ही हुए थे। रमा ने मुस्कुराकर वकील साहब से कहा, आप भी तो आए। वकील साहब ने लेटे लेटे मुस्कुराकर कहा, आप शुरू कीजिए, मैं भी अभी आता हूँ। लोगों ने चाय पी, फल खाए, पर वकील साहब के सामने हँसते बोलते रमा और Jalpa दोनों ही झिझकते थे। जिंदा दिल बूढ़ों के साथ तो सोहबत का आनंद उठाया जा सकता है, लेकिन ऐसे रूखे निर्जीव मनुष्य जवान भी हों तो दूसरों को मुर्दा बना देते हैं। वकील साहब ने बहुत आग्रह करने पर दो घूंट चाय पी। दूर से ही बैठे तमाशा देखते रहे। इसलिए जब रतन ने Jalpa से कहा, चलो हम लोग ज़रा बागीचे की सैर करें, इन दोनों महाशयों को समाज और नीति की विवेचना करने दें, तो मानो Jalpa के गले का फंदा छूट गया। रमा ने पिंजरे में बंद पक्षी की भांति उन दोनों को कमरे से निकलते देखा और एक लंबी सांस ली। वह जानता कि यहाँ यह विपत्ति उसके सिर पर जाएगी तो आने का नाम न लेता। वकील साहब ने मुँह सिकोड़ कर पहलू बदला और बोले, मालूम नहीं पेट में क्या हो गया है कि कोई चीज़ हजम ही नहीं होती, दूध भी हजम नहीं होता। चाय तो लोग न जाने क्यों इतने शौक से पीते हैं, मुझे तो इसकी सूरत से भी डर लगता है। पीते ही बदन में ऐंठन सी होने लगती है और आँखों से चिंगारियाँ सी निकलने लगती हैं। रमा ने कहा, आपने हाजमे की कोई दवा नहीं की?
वकील साहब ने और रुचि के भाव से कहा, दवाओं पर मुझे रत्ती भर भी विश्वास नहीं। इन वैद्य और डॉक्टरों से ज़्यादा बेसमझ आदमी संसार में ना मिलेंगे। किसी में निदान की शक्ति नहीं। दो वैद्यों, दो डॉक्टरों के निदान भी ना मिलेंगे। लक्षण वही है, पर एक वैद्य रक्त दोष बतलाता है, दूसरा पित्त दोष। एक डॉक्टर फेफड़े का सूजन बतलाता है, दूसरा आमाशय का विकार। बस अनुमान से दवा की जाती है और निर्दयता से रोगियों की गर्दन पर छुरी ठटरी जाती है। इन डॉक्टरों ने मुझे तो अब तक जहन्नुम पहुँचा दिया होता, पर मैं उनके पंजे से निकल भागा। योगाभ्यास की बड़ी प्रशंसा सुनता हूँ, पर कोई ऐसा महात्मा नहीं मिलते जिनसे कुछ सीख सकूँ। किताबों के आधार पर कोई क्रिया करने से लाभ के बदले हानि होने का डर रहता है। यहाँ तो आरोग्य शास्त्र का खंडन हो रहा था। उधर दोनों महिलाओं में प्रगाढ़ स्नेह की बातें हो रही थी। रतन ने मुस्कुराकर कहा, मेरे पतिदेव को देखकर तुम्हें बड़ा आश्चर्य हुआ होगा। Jalpa को आश्चर्य ही नहीं, भ्रम भी हुआ था। बोली, वकील साहब का दूसरा विवाह होगा? रतन हाँ अभी पाँच ही बरस तो हुए हैं। इनकी पहली पत्नी को मरे हुए पैंतीस वर्ष हो गए। उस समय इनकी अवस्था कुल पच्चीस साल की थी। लोगों ने समझाया, दूसरा विवाह कर लो। पर इनके एक लड़का हो चुका था, विवाह करने से इनकार कर दिया और तीस साल तक अकेले रहे। अगर आज पाँच वर्ष हुए जवान बेटे का देहांत हो गया, तब विवाह करना आवश्यक हो गया। मेरे माँ बाप न थे, मामा जी ने मेरा पालन किया था। कह नहीं सकती इनसे कुछ लिया या इनकी सज्जनता पर मुग्ध हो गए। मैं तो समझती हूँ ईश्वर की यही इच्छा थी, लेकिन मैं जब से आई हूँ मोटी होती चली जाती हूँ। डॉक्टरों का कहना है कि तुम्हें संतान नहीं हो सकती। बहन, मुझे तो संतान की लालसा नहीं है, लेकिन मेरे पति मेरी दशा देखकर बहुत दुखी रहते हैं। मैं ही इनके सब रोगों की जड़ हूँ। आज ईश्वर मुझे एक संतान दे दे तो मैं इनके सारे रोग भाग जाएं। कितना चाहती हूँ कि दुबली हो जाऊं। गर्म पानी से टब बाथ स्नान करती हूँ, रोज़ पैदल घूमने जाती हूँ, घी दूध कम खाती हूँ, भोजन आधा कर दिया है। जितना परिश्रम करते बनता है करती हूँ, फिर भी दिन दिन मोटी होती जाती हूँ। कुछ समझ में ही नहीं आता क्या करूँ। Jalpa, वकील साहब तुमसे चिढ़ते होंगे? रतन, नहीं बहन, बिल्कुल नहीं। भूल कर भी कभी मुझसे इसकी चर्चा नहीं की। उनके मुंह से कभी एक शब्द भी ऐसा नहीं निकला जिससे उनकी मनोव्यथा प्रकट होती। पर मैं जानती हूँ यह चिंता उन्हें मारे डालती है। अपना कोई बस ही नहीं है, क्या करूँ?
मैं जितना चाहूँ खर्च करूँ, जैसे चाहूँ रहूँ, कभी नहीं बोलते। जो कुछ पाते हैं, लाकर मेरे हाथ पर रख देते हैं। समझाती हूँ, अब तुम्हें वकालत करने की क्या ज़रूरत है, आराम क्यों नहीं करते? पर इनसे घर पर बैठा ही नहीं रहा जाता। केवल दो चपातियों से नाता है। बहुत जिद की तो दो चार दाने अंगूर खा लिए। मुझे तो उन पर दया आती है। अपने से जहाँ तक हो सकता है, उनकी सेवा करती हूँ। आखिर वह मेरे लिए ही तो अपनी जान खपा रहे हैं। Jalpa, ऐसे पुरुष को देवता समझना चाहिए। यहाँ तो एक स्त्री मरी नहीं कि दूसरा ब्याह रच गया। तीस साल अकेले रहना सबका काम नहीं है। रतन हाँ बहन, है तो देवता ही। अब तक कभी उस स्त्री की चर्चा आ जाती है तो रोने लगते हैं। तुम्हें उनकी तस्वीर दिखाऊँगी। देखने में जितने कठोर मालूम होते हैं, भीतर से इनका हृदय उतना ही नरम है। कितने ही अनाथों, विधवाओं और गरीबों के महीने बाँध रखे हैं। तुम्हारा वह कंगन तो बड़ा सुंदर है। Jalpa हाँ बड़े अच्छे कारीगर से बनवाया हुआ है। रतन, मैं तो यहाँ किसी को जानती ही नहीं। वकील साहब को गहनों के लिए कष्ट देने की इच्छा नहीं होती। मामूली सुनारों से बनवाते डर लगता है, न जाने क्या मिला दे। मेरी सपत्नी जी के सब गहने रखे हैं, लेकिन वह मुझे अच्छे नहीं लगते। तुम बाबू रमानाथ से मेरे लिए ऐसा ही एक जोड़ा कंगन बनवा दो ना। Jalpa, देख, ये पूछती हूँ। रतन, आज तुम्हारे आने से जी बहुत खुश हुआ। दिन भर अकेली पड़ी रहती हूँ, जी घबराया करता है। किसके पास जाऊँ, किसी से परिचय नहीं, और ना मेरा मन ही चाहता है कि उनसे मैत्री करूँ। दो एक महिलाओं को बुलाया, उनके घर भी गई, चाहा कि उनसे बहनापा जोड़ लूँ, लेकिन उनके आचार विचार देखकर उनसे दूर रहना ही अच्छा मालूम हुआ। दोनों ही मुझे उल्लू बनाकर जटना चाहती थी। मुझसे रुपए उधार ले गई और आज तक दे रही हैं। श्रृंगार की चीज़ों पर मैंने उनका इतना प्रेम देखा कि कहते लज्जा आती है। तुम घड़ी आधा घड़ी के लिए रोज़ चले आया करो ना बहन। Jalpa, वाह, इससे अच्छा और क्या होगा? रतन, मैं मोटर भेज दिया करूँगी। Jalpa, क्या ज़रूरत है, तांगे तो मिलते ही हैं। रतन, न जाने क्यों तुम्हें छोड़ने को जी नहीं चाहता। तुम्हें पाकर रमानाथ जी अपना भाग्य सराहते होंगे।
Jalpa ने मुस्कुराकर कहा, भाग्य वाग्य तो कहीं नहीं सराहते, घुरकियाँ जमाया करते हैं। रतन, सच? मुझे तो विश्वास नहीं आता। लो, वह भी तो आ गए। पूछना, ऐसा दूसरा कंगन बनवा देंगे? Jalpa रमा से। क्यों चरणदास से कहा जाए ऐसा कंगन कितने दिन में बना देगा? रतन ऐसा ही कंगन बनवाना चाहती हैं। रमा ने तत्परता से कहा हाँ बना क्यों नहीं सकता? इससे बहुत अच्छे बना सकता है। रतन, इस जोड़े के क्या लिए थे? आठ सौ के थे। रतन, कोई हरज नहीं, मगर बिल्कुल ऐसा ही हो इसी नमूने का। रमानाथ हाँ हाँ बनवा दूँगा। रतन, मगर भाई, अभी मेरे पास रुपए नहीं है। रुपए के मामले में पुरुष महिलाओं के सामने कुछ नहीं कह सकता। क्या वह कह सकता है, इस वक्त मेरे पास रुपए नहीं है? वह मर जाएगा, मगर यह उज्र ना करेगा। वह कर्ज लेगा, दूसरों की खुशामद करेगा, पर स्त्री के सामने अपनी मजबूरी न दिखाएगा। रुपए की चर्चा को ही वह तुच्छ समझता है। Jalpa पति की आर्थिक दशा अच्छी तरह जानती थी, पर यदि रमा ने इस समय कोई बहाना कर दिया होता तो उसे बहुत बुरा मालूम होता। वह मन में डर रही थी कि कहीं यह महाशय यह न कह बैठे, सर्राफ से पूछकर कहूँगा। उसका दिल धड़क रहा था। जब रमा ने वीरता के साथ कहा हाँ हाँ रुपए की कोई बात नहीं, जब चाहे दे दीजिएगा तो वह खुश हो गई। रतन तो कब तक आशा करूँ? रमानाथ, मैं आज ही सर्राफ से कह दूँगा, तब भी पंद्रह दिन तो लग ही जाएँगे। Jalpa, अब की रविवार को मेरे ही घर चाय पीजिएगा। रतन ने निमंत्रण सहर्ष स्वीकार किया और दोनों आदमी विदा हुए। घर पहुँचे तो शाम हो गई थी। रमेश बाबू बैठे हुए थे। Jalpa तो तांगे से उतरकर अंदर चली गई। रमा रमेश बाबू के पास जाकर बोला, क्या आपको आए देर हुई? रमेश, नहीं, अभी तो चला आ रहा हूँ। क्या वकील साहब के यहाँ गए थे? रमानाथ, हाँ, तीन रुपए की चपत पड़ गई। रमेश, कोई हर्ज नहीं, यह रुपए वसूल हो जाएँगे। बड़े आदमियों से राह रस्म हो जाए तो बुरा नहीं है, बड़े बड़े काम निकलते हैं। एक दिन उन लोगों को भी तो बुलाओ। रमानाथ, अब की इतवार को चाय की दावत दे आया हूँ। रमेश, कहो तो मैं भी आ जाऊँ? जानते हो ना वकील साहब के एक भाई इंजीनियर हैं। मेरे एक साले बहुत दिनों से बेकार बैठे हैं। अगर वकील साहब उसकी सिफारिश कर दें तो गरीब को जगह मिल जाए। तुम जरा मेरा इंट्रोडक्शन करा देना, बाकी और सब मैं कर लूँगा।
पार्टी का इंतज़ाम ईश्वर ने चाहा तो ऐसा होगा कि मेम साहब खुश हो जाएँगी। चाय के सेट, शीशे के रंगीन गुलदान और फानुस में ला दूँगा। कुर्सियाँ, मेजें, फर्श सब मेरे ऊपर छोड़ दो। न कुली की ज़रूरत, न मजूर की। उन्हीं मुसल चंद को रंगे दूँगा। रमानाथ, तब तो बड़ा मज़ा रहेगा। मैं तो बड़ी चिंता में पड़ा हुआ था। रमेश, चिंता की कोई बात नहीं, उसी लौंडे को जोत दूँगा। कहूँगा, जगह चाहते हो तो कारगुजारी दिखाओ, फिर देखना कैसी दौड़ धूप करता है। रमानाथ, अभी दो तीन महीने हुए आप अपने साले को कहीं नौकर रखा चुके हैं ना? रमेश, अजी अभी छः और बाकी हैं, पूरे सात जीव हैं। जरा बैठ जाओ, ज़रूरी चीज़ों की सूची बना ली जाए। आज ही से दौड़ धूप करनी होगी, तब सब चीज़ें जुटा सकूँगा। और कितने मेहमान होंगे? रमानाथ, मेम साहब होंगी और शायद वकील साहब भी आए। रमेश, यह बहुत अच्छा किया। बहुत से आदमी हो जाते तो भब्बर हो जाता। हमें तो मेम साहब से काम है। ठल्लुओं की खुशामद करने से क्या फ़ायदा? दोनों आदमियों ने सूची तैयार की। रमेश बाबू ने दूसरे ही दिन से सामान जमा करना शुरू किया। उनकी पहुँच अच्छे अच्छे घरों में थी। सजावट की अच्छी अच्छी चीज़ें बटोर लाए, सारा घर जगमगा उठा। दयानाथ भी इन तैयारियों में शरीक थे। चीज़ों को करीने से सजाना उनका काम था। कौन गमला कहाँ रखा जाए, कौन तस्वीर कहाँ लटकाई जाए, कौन सा गलीचा कहाँ बिछाया जाए, इन प्रश्नों पर तीनों मनुष्यों में घंटों वाद विवाद होता था। दफ्तर जाने के पहले और दफ्तर से आने के बाद तीनों इन्हीं कामों में जुट जाते थे। एक दिन इस बात पर बहस छिड़ गई कि कमरे में आईना कहाँ रखा जाए। दयानाथ कहते थे, इस कमरे में आईने की ज़रूरत नहीं, आईना पीछे वाले कमरे में रखना चाहिए। रमेश इसका विरोध कर रहे थे। रमा दुविधे में चुपचाप खड़ा था, न इनकी सी कह सकता था, न उनकी सी। दयानाथ, मैंने सैकड़ों अंग्रेज़ों के ड्राइंग रूम देखे हैं, कहीं आईना नहीं देखा। आईना श्रृंगार के कमरे में रहना चाहिए, यहाँ आईना रखना बेतुकी सी बात है। रमेश, मुझे सैकड़ों अंग्रेज़ों के कमरों को देखने का अवसर तो नहीं मिला है, लेकिन दो चार ज़रूर देखे हैं और उनमें आईना लगा हुआ देखा। फिर क्या यह ज़रूरी बात है कि इन ज़रा ज़रा सी बातों में भी हम अंग्रेज़ों की नकल करें? हम अंग्रेज़ नहीं, हिंदुस्तानी हैं। हिंदुस्तानी रईसों के कमरे में बड़े बड़े आदमकद आईने रखे जाते हैं। या तो आपने हमारे बिगड़े हुए बाबुओं की सी बात कही, जो पहनावे में, कमरे की सजावट में, बोली में, चाय और शराब में, चीनी की प्यालियों में, गरज दिखावे की सभी बातों में तो अंग्रेज़ों का मुँह चिढ़ाते हैं, लेकिन जिन बातों ने अंग्रेज़ों को अंग्रेज़ बना दिया है और जिनकी बदौलत वे दुनिया पर राज करते हैं, उनकी हवा तक नहीं छू जाती।
क्या आपको भी बुढ़ापे में अंग्रेज़ बनने का शौक चढ़ आया है? दयानाथ अंग्रेज़ों की नकल को बहुत बुरा समझते थे। यह चाय पार्टी भी उन्हें बुरी मालूम हो रही थी। अगर कुछ संतोष था तो यही कि दो चार बड़े आदमियों से परिचय हो जाएगा। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में कभी कोट नहीं पहना था। चाय पीते थे, मगर चीनी के सेठ की कैद नहीं थी। कटोरा, कटोरी, गिलास, लोटा, तसला किसी से भी उन्हें आपत्ति न थी। लेकिन इस वक्त उन्हें अपना पक्ष निभाने की पड़ी थी। बोले, हिंदुस्तानी रईसों के कमरे में मेजें कुर्सियाँ नहीं होती, फर्श होता है। आपने कुर्सी मेज लगाकर इसे अंग्रेज़ी ढंग पर तो बना दिया। अब आईने के लिए हिंदुस्तानियों की मिसाल दे रहे हैं। या तो हिंदुस्तानी रखिए या अंग्रेज़ी, या क्या कि आधा तीतर, आधा बटेर। कोट पतलून पर चौगोसिया टोपी तो नहीं अच्छी मालूम होती। रमेश बाबू ने समझा था कि दयानाथ की जबान बंद हो जाएगी, लेकिन यह जवाब सुना तो चकराए। मैदान हाथ से जाता हुआ दिखाई दिया। बोले तो आपने किसी अंग्रेज़ के कमरे में आईना नहीं देखा? भला ऐसे दस पाँच अंग्रेज़ों के नाम तो बताइए। एक आपका वही किरंडा हेड क्लर्क है, उसके सिवा और किसी अंग्रेज़ के कमरे में तो शायद आपने कदम भी न रखा हो। उसी किरंटे को आपने अंग्रेज़ी रुचि का आदर्श समझ लिया है। खूब मानता हूँ। दयानाथ, यह तो आपकी ज़बान है, उसे किरंटा, चमरेशियन, पिलपिली जो चाहे कहे, लेकिन रंग को छोड़कर वह किसी बात में अंग्रेज़ों से कम नहीं, और उसके पहले तो यूरोपियन था। रमेश उसका कुछ जवाब सोच ही रहे थे कि एक मोटर कार द्वार पर आकर रुकी और रतनबाई उतरकर बरामदे में आई। तीनों आदमी चटपट बाहर निकल आए। रमा को इस वक्त रतन का आना बुरा मालूम हुआ। डर रहा था कि कहीं कमरे में भी न चली जाए, नहीं तो सारी कलई खुल जाएगी। आगे बढ़कर हाथ मिलाता हुआ बोला, आइए, यह मेरे पिता है और यह मेरे दोस्त रमेश बाबू हैं। लेकिन उन दोनों सज्जनों ने ना हाथ बढ़ाया और न जगह से हिले, सक पकाए से खड़े रहे। रतन ने भी उनसे हाथ मिलाने की ज़रूरत नहीं समझी। दूर ही से उनको नमस्कार करके रमा से बोली, नहीं बैठूँगी नहीं, इस वक्त फुर्सत नहीं है, आपसे कुछ कहना था। यह कहते हुए वह रमा के साथ मोटर तक आई और आहिस्ता से बोली, आपने सर्राफ से कह तो दिया होगा। रमा ने निसंकोच होकर कहा, जी हाँ, बना रहा है।
रतन, उस दिन मैंने कहा था अभी रुपए न दे सकूँगी, पर मैंने समझा शायद आपको कष्ट हो, इसलिए रुपए मंगवा लिए। आठ सौ चाहिए ना? Jalpa ने कंगन के दाम आठ सौ बताए थे। रमा चाहता तो इतने रुपए ले सकता था, पर रतन की सरलता और विश्वास ने उसके हाथ पकड़ लिए। ऐसी उदार निष्कपट रमणी के साथ वह विश्वासघात न कर सका। वह व्यापारियों से दो दो चार चार आने लेते जरा भी न झिझकता था। वह जानता था कि वे सब भी ग्राहकों को उल्टे छुरी से मूड़ते हैं। ऐसों के साथ ऐसा व्यवहार करते हुए उसकी आत्मा को लेश मात्र भी संकोच न होता था। लेकिन इस देवी के साथ यह कपट व्यवहार करने के लिए किसी पुराने पापी की ज़रूरत थी। वह सकुचाता हुआ बोला, क्या Jalpa ने कंगन के दाम आठ सौ बतलाए थे? उसे शायद याद न रही होगी। उसके कंगन छः सौ रुपये के हैं। आप चाहे तो आठ सौ का बनवा दूँ। रतन, नहीं, मुझे तो वही पसंद है। आप छः सौ का ही बनवाइए। उसने मोटर पर से अपनी थैली उठाकर सौ सौ रुपये के छः नोट निकाले। रमा ने कहा, ऐसे जल्दी क्या थी? चीज़ तैयार हो जाती, तब हिसाब हो जाता। रतन, मेरे पास रुपए खर्च हो जाते, इसलिए सोचा आपके सिर पर ला आऊँ। मेरी आदत है कि जो काम करती हूँ, जल्द से जल्द कर डालती हूँ। विलंब से मुझे उलझन होती है। यह कहकर वह मोटर पर बैठ गई। मोटर हवा हो गई। रमा संदूक में रुपए रखने के लिए अंदर चला गया तो दोनों वृद्ध जनों में बातें होने लगी। रमेश, देखा? दयानाथ, जी हाँ आँखें खुली हुई थी। अब मेरे घर में भी वही हवा आ रही है। ईश्वर ही बचावे। रमेश, बात तो ऐसी ही है, पर आजकल ऐसी ही औरतों का काम है। ज़रूरत पड़े तो कुछ मदद तो कर सकती है। बीमार पड़ जाओ तो डॉक्टर को तो बुला सकती है। यहाँ तो चाहे हम मर जाएँ, तब भी क्या मजाल की स्त्री घर से बाहर पाँव निकाले। दयानाथ, हमसे तो भाई यह अंग्रेजियत नहीं देखी जाती। क्या करें, संतान की ममता है, नहीं तो यही जी चाहता है कि रमा से साफ साफ कह दूँ, भैया अपना घर लेकर अलग रहो। आंख फूटी पीर गई। मुझे तो उन मर्दों पर क्रोध आता है जो स्त्रियों को यह सिर चढ़ाते हैं। देख लेना, एक दिन यह औरत वकील साहब को दगा देगी। रमेश, महाशय, इस बात से मैं तुमसे सहमत नहीं हूँ। यह क्यों मान लेते हो कि जो औरत बाहर आती जाती है वह ज़रूर ही बिगड़ी हुई है? मगर रमा को मानती बहुत है, रुपए न जाने किस लिए दिए।
दयानाथ, मुझे तो इसमें कुछ गोलमाल मालूम होता है। रमा कहीं उससे कोई चाल न चल रहा हो। इसी समय रमा भीतर से निकल कर आ रहा था। अंतिम वाक्य उसके कान में पड़ गए। भौएँ चढ़ाकर बोला, जी हाँ ज़रूर चाल चल रहा हूँ, उसे धोखा देकर रुपए ऐंठ रहा हूँ, यही तो मेरा पेशा है। दयानाथ ने झेपते हुए कहा तो इतना बिगड़ते क्यों हो? मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं कही। रमानाथ, पक्का जालिया बना दिया, और क्या कहते? आपके दिल में ऐसा शुभा क्यों आया? आपने मुझमें ऐसी कौन सी बात देखी जिससे आपको यह ख्याल पैदा हुआ? मैं ज़रा साफ़ सुथरे कपड़े पहनता हूँ, ज़रा नई प्रथा के अनुसार चलता हूँ, इसके सिवा आपने मुझमें कौन सी बुराई देखी? मैं जो कुछ खर्च करता हूँ, ईमान से कमा कर खर्च करता हूँ। जिस दिन धोखे और फरेब की नौबत आएगी, जहर खाकर प्राण दे दूँगा। हाँ यह बात अलग है कि किसी को खर्च करने की तमीज़ होती है, किसी को नहीं होती है। वह अपनी सुबुद्धि है। अगर इसे आप धोखेबाजी समझे तो आपको अख्तियार है। जब आपकी तरफ़ से मेरे विषय में ऐसा संशय होने लगे तो मेरे लिए यही अच्छा है कि मुँह में कालिख लगाकर कहीं निकल जाऊँ। रमेश बाबू यहाँ मौजूद है। आप इनसे मेरे विषय में जो कुछ चाहें कहें पूछ सकते हैं। या मेरे खातिर झूठ ना बोलेंगे। सत्य के रंग में रंगी हुई इन बातों ने दयानाथ को आश्वस्त कर दिया। बोले, जिस दिन मुझे मालूम हो जाएगा कि तुमने यह ढंग अख्तियार किया है, उसके पहले मैं मुख में कालिख लगाकर निकल जाऊँगा। तुम्हारा बढ़ता हुआ खर्च देखकर मेरे मन में संदेह हुआ था। मैं इसे छिपाता नहीं हूँ। लेकिन जब तुम कह रहे हो तुम्हारी नीयत साफ़ है तो मैं संतुष्ट हूँ। मैं केवल इतना ही चाहता हूँ कि मेरा लड़का चाहे गरीब रहे, पर नीयत न बिगाड़े। मेरी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि वह तुम्हें सतपथ पर रखे। रमेश ने मुस्कुराकर कहा अच्छा यह किस्सा तो हो चुका। अब यह बताओ, उसने तुम्हें रुपए किस लिए दिए? मैं गिन रहा था, छह नोट थे, शायद सौ सौ के थे। रमानाथ, ठग लाया हूँ। रमेश, मुझसे शरारत करोगे तो मार बैठूँगा। अगर जट ही लाए हो तो भी मैं तुम्हारी पीठ ठोकूँगा। जीते रहो, खूब जटो। लेकिन आबरू पर आँच ना आने पाए, किसी को कानों कान खबर न हो। ईश्वर से तो मैं डरता नहीं, वह जो कुछ पूछेगा उसका जवाब मैं दे दूँगा, मगर आदमी से डरता हूँ। सच बताओ, किस लिए रुपए दिए? कुछ दलाली मिलने वाली हो तो मुझे भी शरीक कर लेना। रमानाथ, जरा वो कंगन बनवाने को कह गई हैं। रमेश तो चलो मैं एक अच्छे शर्राफ से बनवा दूँ, या झंझट तुमने बुरा मोल ले लिया। औरत के स्वभाव जानते नहीं, किसी पर विश्वास तो इन्हें आता ही नहीं। तुम चाहे दो चार रुपए अपने पास ही से खर्च कर दो, पर वह यही समझेंगे कि मुझे लूट लिया। नेक नामी तो शायद ही मिले। हाँ बदनामी तैयार खरी है। रमानाथ, आप मूर्ख स्त्रियों की बात कर रही हैं। शिक्षित स्त्रियाँ ऐसी नहीं होती। जरा देर बाद रमा अंदर जाकर Jalpa से बोला, अभी तुम्हारी सहेली रतन आई थी। Jalpa, सच? तब तो बड़ा गड़बड़ हुआ होगा। यहाँ कुछ तैयारी तो थी ही नहीं। रमानाथ, कुशल यही थी कि कमरे में नहीं आई, कंगन के रुपए देने आई थी। तुमने उनसे शायद आठ सौ रुपये बताए थे, मैंने छः सौ रुपये ले लिए। Jalpa ने झेपते हुए कहा, मैंने तो दिल लगी की थी। Jalpa ने इस तरह अपनी सफ़ाई तो दे दी, लेकिन बहुत देर तक उसके मन में उथल पुथल होती रही। रमा ने अगर आठ सौ रुपये ले लिए होते तो शायद उथल पुथल न होती, वह अपनी सफलता पर खुश होती। पर रमा के विवेक ने उसकी धर्म बुद्धि को जगा दिया था। वह पछता रही थी कि मैं व्यर्थ झूठ बोली। यह मुझे अपने मन में कितनी नीच समझ रहे होंगे, रतन भी मुझे कितनी बेईमान समझ रही होगी। चाय पार्टी में कोई विशेष बात नहीं हुई। रतन के साथ उसकी एक नाते की बहन और थी। वकील साहब न आए थे। दयानाथ ने उतनी देर के लिए घर से टल जाना ही उचित समझा। हाँ, रमेश बाबू बरामदे में बराबर खड़े रहे। रमा ने कई बार चाहा कि उन्हें भी पार्टी में शरीक कर ले, पर रमेश में इतना साहस न था। Jalpa ने दोनों मेहमानों को अपनी सास से मिलवाया। ये युवतियाँ उन्हें कुछ ओछी जान पड़ी। उनके सारे घर में दौड़ना, धम धम करके कोठे पर जाना, छत पर इधर उधर उचकना, खिलखिलाकर हंसना उन्हें हुड़दंग मालूम होता था। उनकी नीति में बहू बेटियों को भारी और लज्जाशील होना चाहिए था। आश्चर्य यह था कि आज Jalpa भी उन्हीं में मिल गई थी। रतन ने आज कंगन की चर्चा तक न की। अभी तक रमा को पार्टी की तैयारियों से इतनी फुर्सत न मिली थी कि गंगू की दुकान तक जाता। उसने समझा था गंगू को छः सौ रुपये दे दूँगा तो पिछले हिसाब में जमा हो जाएँगे, केवल ढाई सौ रुपये और रह जाएँगे और इस नए हिसाब में छः सौ रुपये और मिलाकर फिर आठ सौ रह जाएँगे। इस तरह उसे अपनी साख जमाने का सुअवसर मिल जाएगा। दूसरे दिन रमा खुश होता हुआ मंगू की दुकान पर पहुँचा और रोब से बोला, क्या रंग ढंग है महाराज, कोई नई चीज बनवाई है इधर? रमा के टाल मटोल से गंगू इतना विरक्त हो रहा था कि आज कुछ रुपए मिलने की आशा भी उसे प्रसन्न न कर सकी। शिकायत के ढंग से बोला, बाबू साहब, चीज़ें कितनी बनी और कितनी बिकी, आपने तो दुकान पर आना ही छोड़ दिया। इस तरह की दुकानदारी हम लोग नहीं करते। आठ महीने हुए आपके यहाँ से एक रुपया भी नहीं मिला। रमानाथ, भाई खाली हाथ दुकान पर आते शर्म आती है। हम उन लोगों में नहीं हैं जिनसे तकाजा करना पड़े। आज यह छः सौ रुपये जमा कर लो और एक अच्छा सा कंगन तैयार कर दो।
गंगू ने रुपए लेकर संदूक में रखे और बोला, बन जाएँगे, बाकी रुपए कब तक मिलेंगे? रमानाथ, बहुत जल्द। गंगू हाँ बाबूजी, अब पिछला साफ कर दीजिए। गंगू ने बहुत जल्द कंगन बनवाने का वचन दिया, लेकिन एक बार सौदा करके उसे मालूम हो गया था कि यहाँ से जल्द रुपए वसूल होने वाले नहीं। नतीजा यह हुआ कि रमा रोज तकाजा करता और गंगू रोज हीले करके टालता। कभी कारीगर बीमार पड़ जाता, कभी अपनी स्त्री की दवा कराने ससुराल चला जाता, कभी उसके लड़के बीमार हो जाते। एक महीना गुजर गया और कंगन न बने। रतन के तकाजों के डर से रमा ने पार्क जाना छोड़ दिया, मगर उसने घर तो देख ही रखा था। इस एक महीने में कई बार तकाजा करने आई। आखिर जब सावन का महीना आ गया तो उसने एक दिन रमा से कहा, वह सुअर नहीं बना देता तो तुम किसी और कारीगर को क्यों नहीं देते? रमानाथ, उस पाजी ने ऐसा धोखा दिया कि कुछ ना पूछो, बस रोज आजकल करता है। मैंने बड़ी भूल की जो उसे पेश की रुपए दे दिए, अब उसे रुपए निकालना मुश्किल है। रतन, आप मुझे उसकी दुकान दिखा दीजिए, मैं उसके बाप से पैसे वसूल कर लूँगी, तावान अलग। ऐसे बेईमान आदमी को पुलिस में दे देना चाहिए। Jalpa ने कहा, हाँ और क्या, सभी सुनार देर करते हैं, मगर ऐसा नहीं रुपए डकार जाए और चीज़ के लिए महीनों दोहराए। रमा ने सिर खुजलाते हुए कहा, आप दस दिन और सब्र कीजिए, मैं आज ही उससे रुपए लेकर किसी दूसरे सर्राफ को दे दूंगा। रतन, आप मुझे उस बदमाश की दुकान क्यों नहीं दिखा देते? मैं हंटर से बात करूं। रमानाथ, कहता तो हूँ, दस दिन के अंदर आपको कंगन मिल जाएंगे। रतन, आप खुद ही डील दिए हुए हैं, आप उसकी लल्लो चप्पो की बातों में आ जाते होंगे। एक बार करे पड़ जाएं तो मजाल थी जो यूं हीले हिवाले करता। आखिर रतन बड़ी मुश्किल से विदा हुई। उसी दिन शाम को गंगू ने साफ जवाब दे दिया, बिना आधे रुपए लिए कंगन न बन सकेंगे, पिछला हिसाब भी बेबाक हो जाना चाहिए। रमा को मानो गोली लग गई। बोला, महाराज, यह तो भल मानसी नहीं है, एक महिला की चीज़ है, उन्होंने पेशगी रुपए दिए थे, सोचो मैं उन्हें क्या मुंह दिखाऊंगा। मुझसे अपने रुपए के लिए पुरनोट लिखा लो, स्टाम्प लिखा लो, और क्या करोगे? गंगू, पुरनोट को शहद लगाकर चाटूंगा क्या? आठ आठ महीने का उधार नहीं होता, महीना दो महीना बहुत है। आप तो बड़े आदमी हैं, आपके लिए पाँच छः सौ रुपये कौन सी बड़ी बात है, कंगन तैयार है। रमा ने दांत पीस कर कहा, अगर यही बात थी तो तुमने एक महीना पहले क्यों ना कह दी? अब तक मैंने रुपए की कोई फिक्र की होती।
गंगू, मैं क्या जानता था आप इतना भी नहीं समझ रहे हैं। रमा निराश होकर घर लौट आया। अगर इस समय भी उसने Jalpa से सारा वृत्तांत साफ साफ कह दिया होता तो उसे चाहे कितना भी दुख होता, पर वह कंगन उतार कर दे देती। लेकिन रमा में इतना साहस न था। वह अपनी आर्थिक कठिनाइयों की दशा कहकर उसके कोमल हृदय पर आघात न कर सकता था। इसमें संदेह नहीं कि रमा को सौ रुपए के ऊपर करीब मिल जाया करते थे और वह किफ़ायत करना जानता तो इन आठ महीनों में दोनों सर्राफों के कम से कम आधे रुपए अवश्य दे देता। लेकिन ऊपर की आमदनी थी तो ऊपर का खर्च भी था। जो कुछ मिलता वो सैर सपाटे में खर्च हो जाता और सर्राफों का देना किसी एक मुश्त रकम की आशा में रुका हुआ था। कौड़ियों से रुपए बनाना वणिकों का ही काम है। बाबू लोग तो रुपए की कौड़ियों ही बनाते हैं। कुछ रात जाने पर रमा ने एक बार फिर सर्राफे का चक्कर लगाया। बहुत चाहा किसी सर्राफ को झांसा दूं, पर कहीं दाल न गली। बाजार में बेतार की खबरें चला करती हैं। रमा को रात भर नींद नहीं आई। यदि आज उसे एक हजार का रुक्का लिखकर कोई पाँच सौ रुपये भी दे देता तो वह निहाल हो जाता, पर अपनी जान पहचान वालों में उसे कोई ऐसा नजर न आता था। अपने मिलने वालों में उसने सभी से अपनी हवा बांध रखी थी। खिलाने पिलाने में खुले हाथों से रुपए खर्च करता था। अब किस मुंह से अपनी विपत्ति कहे। वह पछता रहा था कि नाहक गंगू को रुपए दिए। गंगू नालिश करने तो जाता न था। इस समय यदि रमा को कोई भयंकर रोग हो जाता तो वह उसका स्वागत करता। कम से कम दस पाँच दिन की मोहलत तो मिल जाती, मगर बुलाने से तो मौत भी नहीं आती। वह तो उसी समय आती है जब हम उसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं होते। ईश्वर कहीं से कोई तार ही भिजवा दे, कोई ऐसा मित्र भी नजर नहीं आता था जो उसके नाम फर्जी तार भेज देता। वह इन्हीं चिंताओं में करवटें बदल रहा था कि Jalpa की आंख खुल गई। रमा ने तुरंत चादर से मुंह छिपा लिया, मानो बेखबर सो रहा है। Jalpa ने धीरे से चादर हटाकर उसका मुंह देखा और उसे सोता पाकर ध्यान से उसका मुंह देखने लगी। जागरण और निद्रा का अंतर उससे छिपा न रहा। उसे धीरे से हिलाकर बोली, क्या अभी तक जाग रहे हो? रमानाथ, क्या जाने क्यों नींद नहीं आ रही है। परे परे सोचता था कुछ दिनों के लिए कहीं बाहर चला जाऊं, कुछ रुपए कमा लाऊं। Jalpa, मुझे भी लेते चलोगे ना? रमानाथ, तुम्हें परदेश में कहाँ लिए लिए फिरूंगा? Jalpa, तो मैं यहाँ अकेली रह चुकी, एक मिनट तो रहूंगी नहीं, मगर जाओगे कहाँ?
रमानाथ, अभी कुछ निश्चय नहीं कर पाया हूँ। Jalpa तो क्या सचमुच तुम मुझे छोड़कर चले जाओगे? मुझसे तो एक दिन भी न रहा जाएगा। मैं समझ गई, तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करते, केवल मुँह देखे की प्रीति करते हो। रमानाथ, तुम्हारे प्रेम पाश ही ने तो मुझे यहाँ बाँध रखा है, नहीं तो अब तक कहीं चला गया होता। Jalpa, बातें बना रहे हो, अगर तुम्हें मुझसे सच्चा प्रेम होता तो तुम कोई पर्दा न रखते। तुम्हारे मन में ज़रूर कोई बात है जो तुम मुझसे छिपा रहे हो। कई दिनों से देख रही हूँ तुम चिंता में डूबे रहते हो, मुझसे क्यों नहीं कहते? जहाँ विश्वास नहीं है वहाँ प्रेम कैसे रह सकता है? रमानाथ, यह तुम्हारा भ्रम है Jalpa, मैंने तो तुमसे कभी पर्दा नहीं रखा। Jalpa, तो तुम मुझे सचमुच दिल से चाहते हो? रमानाथ, यह क्या मुँह से कहूँ का तभी? Jalpa, अच्छा अब एक प्रश्न करती हूँ, संभले रहना। तुम मुझसे क्यों प्रेम करते हो? तुम्हें मेरी कसम है सच बताना। रमानाथ, यह तो तुमने बेढब प्रश्न किया। अगर मैं तुमसे यही प्रश्न पूछूँ तो तुम क्या जवाब दोगी? Jalpa, मैं तो जानती हूँ। रमानाथ, बताओ। Jalpa, तुम बतला दो, मैं भी बतला दूँ। रमानाथ, मैं तो जानता ही नहीं, केवल इतना ही जानता हूँ कि तुम मेरे रोम रोम में रम रही हो। Jalpa, सोच कर बतलाओ, मैं आदर्श पत्नी नहीं हूँ, इसे मैं खूब जानती हूँ। पति सेवा अब तक मैंने नाम को भी नहीं की। ईश्वर की दया से तुम्हारे लिए अब तक कष्ट सहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। घर गृहस्थी का कोई काम मुझे आता नहीं, जो कुछ सीखा यहीं सीखा, फिर तुम्हें मुझसे क्यों प्रेम है? बातचीत में निपुण नहीं, रूप रंग भी ऐसा आकर्षक नहीं। जानते हो मैं तुमसे ऐसा प्रश्न क्यों कर रही हूँ? रमानाथ, क्या जाने भाई, मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा है। Jalpa, मैं इसलिए पूछ रही हूँ कि तुम्हारे प्रेम को स्थायी बना सकूँ। रमानाथ, मैं कुछ नहीं जानता Jalpa, ईमान से कहता हूँ। तुम में कोई कमी है, कोई दोष है, यह बात आज तक मेरे ध्यान में नहीं आई। लेकिन तुमने मुझमें कौन सी बात देखी? न मेरे पास धन है न रूप है, बताओ। Jalpa, बता दूं? मैं तुम्हारी सज्जनता पर मोहित हूँ, अब तुमसे क्या छिपाऊं?
जब मैं यहाँ आई थी तो यद्यपि तुम्हें अपना पति समझती थी, लेकिन कोई बात कहते या करते समय मुझे चिंता होती थी कि तुम उसे पसंद करोगे या नहीं। यदि तुम्हारे बदले मेरा विवाह किसी दूसरे पुरुष से हुआ होता तो उसके साथ भी मेरा यही व्यवहार होता। यह पत्नी और पुरुष का रिवाजी नाता है। पर अब मैं तुम्हें गोपियों के कृष्ण से भी ना बदलूँगी, लेकिन तुम्हारे दिल में अब भी चोर है। तुम अब भी मुझसे किसी न किसी बात में पर्दा रखते हो। रमानाथ, यह तुम्हारी केवल शंका है Jalpa. मैं दोस्तों से भी कोई दुराव नहीं रखता, फिर तुम तो मेरी हृदयेश्वरी हो। Jalpa, मेरी तरफ़ देखकर बोलो, आँखें नीची करना मर्दों का काम नहीं। रमा के जी में एक बार फिर आया कि अपनी कठिनाइयों की कथा कह सुनाऊं, लेकिन मिथ्या गौरव ने फिर उसकी जबान बंद कर दी। Jalpa जब उससे पूछती सर्राफों को रुपए देते जाते हो या नहीं, तो वह बराबर कहता, हाँ कुछ न कुछ हर महीने देता जाता हूँ। पर आज रमा की दुर्बलता ने Jalpa के मन में एक संदेह पैदा कर दिया था। वह उसी संदेह को मिटाना चाहती थी। जरा देर बाद उसने पूछा, सर्राफ के तो अभी सब रुपए अदा न हुए होंगे? रमानाथ, अब थोड़े ही बाकी हैं। Jalpa, कितने बाकी हैं कुछ हिसाब किताब लिखते हो? रमानाथ, हाँ लिखता क्यों नहीं, सात सौ से कुछ कम ही होंगे। Jalpa, तब तो पूरी गठरी है, तुमने कहीं रतन के रुपए तो नहीं दे दिए? रमा दिल में कांप रहा था, कहीं Jalpa यह प्रश्न न कर बैठे। आखिर उसने यह प्रश्न पूछ ही लिया। उस वक्त भी यदि रमा ने साहस करके सच्ची बात स्वीकार कर ली होती तो शायद उसके संकटों का अंत हो जाता। Jalpa एक मिनट तक अवश्य सन्नाटे में आ जाती। संभवतः है क्रोध और निराशा के आवेश में दो चार कटु शब्द मुँह से निकालती, लेकिन फिर शांत हो जाती। दोनों मिलकर कोई न कोई युक्ति सोच लेते। Jalpa यदि रतन से यह रहस्य कह सुनाती तो रतन अवश्य मान जाती। पर हाय रे आत्मगौरव, रमा ने यह बात सुनकर ऐसा मुँह बना लिया मानो Jalpa ने उस पर कोई निष्ठुर प्रहार किया हो। बोला, रतन के रुपए क्यों देता? आज चाहूँ तो दो चार हजार का माल ला सकता हूँ। कारीगरों की आदत देर करने की होती ही है, सुनार की खटाई मशहूर है। बस और कोई बात नहीं, दस दिन में या तो चीज़ ही लाऊँगा या रुपए वापस कर दूँगा। मगर यह शंका तुम्हें क्यों हुई? पराई रकम भला मैं अपने खर्च में कैसे लाता?
Jalpa, कुछ नहीं, मैंने यूँ ही पूछ लिया। Jalpa को थोड़ी देर में नींद आ गई, पर रमा फिर उसी अंधेरबुन में पड़ा रहा। कहाँ से रुपए लाए? अगर वह रमेश बाबू से साफ साफ कह दे तो वह किसी महाजन से रुपए दिला देंगे, लेकिन नहीं, वह उनसे किसी तरह न कह सकेगा। उसमें इतना साहस न था। उसने प्रातःकाल नाश्ता करके दफ्तर की राह ली। शायद वहाँ कुछ प्रबंध हो जाए। कौन प्रबंध करेगा, इसका उसे ध्यान न था। जैसे रोगी वैद्य के पास जाकर संतुष्ट हो जाता है, पर यह नहीं जानता मैं अच्छा होऊँगा या नहीं। यही दशा इस समय रमा की थी। दफ्तर में चपरासी के सिवा और कोई न था। रमा रजिस्टर खोलकर अंकों की जांच करने लगा। कई दिनों से मिज़ान न दिया गया था, पर बड़े बाबू के हस्ताक्षर मौजूद थे। अब मिज़ान दिया तो ढाई हजार निकले। एकाएक उसे एक बात सूझी, क्यों न ढाई हजार की जगह मिज़ान दो हजार लिख दूं? रसीद बही की जांच कौन करता है? अगर चोरी पकड़ी भी गई तो कह दूंगा मिज़ान लगाने में गलती हो गई। मगर इस विचार को उसने मन में टिकने न दिया। इस भय से कहीं चित्त चंचल न हो जाए। उसने पेंसिल से अंकों पर रोशनाई फेर दी और रजिस्टर को दराज में बंद करके इधर उधर घूमने लगा। इक्की दुक्की गाड़ियां आने लगी। गाड़ी वालों ने देखा बाबू साहब आज यहीं हैं, तो सोचा जल्दी से चुंगी देकर छुट्टी पर जाए। रमा ने इस कृपा के लिए दस्तूरी की दूनी रकम वसूल की और गाड़ी वालों ने शौक से दे दी, क्योंकि यही मंडी का समय था और बारह एक बजे तक चुंगी घर से फुर्सत पाने की दशा में चौबीस घंटे का हर्ज होता था। मंडी दस बारह बजे के बाद बंद हो जाती थी, दूसरे दिन का इंतज़ार करना पड़ता था। अगर भाव रुपए में आधा पाव भी फिर गया तो सैकड़ों के मत्थे गई। दस पाँच रुपए का बल खा जाने से उन्हें क्या आपत्ति हो सकती थी। रमा को आज यह नई बात मालूम हुई। सोचा, आखिर सुबह को मैं घर पर ही बैठा रहता हूँ, अगर यहाँ आकर बैठ जाऊँ तो रोज़ दस पाँच रुपए हाथ में आ जाएंगे, फिर तो छः महीने में यह सारा झगड़ा साफ हो जाएगा। मान लो रोज़ यह चांदी ना होगी, पंद्रह न सही दस मिलेंगे, पाँच मिलेंगे। अगर सुबह को रोज़ पाँच रुपये मिल जाएं और इतने ही दिन भर में और मिल जाए तो पाँच छः महीने में मैं ऋण से मुक्त हो जाऊंगा। उसने दराज खोलकर फिर रजिस्टर निकाला। यह हिसाब लगा लेने के बाद अब रजिस्टर में हेर उधार कर देना उसे इतना भयंकर न जान पड़ा। नया रंगरूट जो पहले बंदूक की आवाज़ से चौंक पड़ता है, आगे चलकर गोलियों की वर्षा से भी नहीं घबराता।
रमा दफ्तर बंद करके भोजन करने घर जाने ही वाला था कि एक बिसाती का ठेला आ पहुँचा। रमा ने कहा, लौटकर चुंगी लूँगा। बिसाती ने मिन्नत करनी शुरू की। उसे कोई बड़ा ज़रूरी काम था। आखिर दस रुपए पर मामला ठीक हुआ। रमा ने चुंगी ली, रुपए जेब में रखे और घर चला। पच्चीस रुपए केवल दो ढाई घंटों में आ गए। अगर यह एक महीने भी यही औसत रहे तो पल्ला पार है। उसे इतनी खुशी हुई कि वह भोजन करने घर न गया। बाज़ार से भी कुछ न मंगवाया। रुपए भुनाते हुए उसे एक रुपया कम हो जाने का ख्याल हुआ और शाम तक बैठा काम करता रहा। चार रुपए और वसूल हुए। चिराग जले वह घर चला तो उसके मन पर से चिंता और निराशा का बहुत कुछ बोझ उतर चुका था। अगर दस दिन यही तेज़ी रही तो रतन से मुँह चुराने की नौबत न आएगी। धन्यवाद।